Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ बेस्ट COLUMNBASED क्वेश्चंस। देखिए, COLUMNBASED क्वेश्चन सभी बैंकिंग एग्जाम्स में, बैंक clerk में, बैंक po में, इंश्योरेंस एग्जाम्स में इस समय ट्रेंडिंग में है, पूछे जा रहे हैं और स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है इस तरह के क्वेश्चंस को करने में, समझ नहीं पाते हैं कि क्वेश्चन को कैसे करना है। तो यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे इन क्वेश्चंस को आपको करना है। देखिए, सभी तरह के बैंकिंग क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है लॉजिकल रीजनिंग अप्रोच। यदि लॉजिकल रीजनिंग को आप अप्लाई करते हैं तो बैंकिंग के एग्जाम्स में सभी सेक्शंस में, न केवल इंग्लिश में बल्कि मैथ्स में, रीजनिंग में, करंट अफेयर्स में आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं और आप सिलेक्शन ले सकते हैं। देखिए, जैसे ये क्वेश्चन है, COLUMNBASED क्वेश्चंस भी अलग-अलग तरीके से पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, रेड कलर में एक क्वेश्चन दिया है, दो इसमें फिलअप है। तो फर्स्ट फिलअप में जो वर्ड आएगा उसको आपको यहाँ से लेना है, कॉलम ए में से लेना है, और सेकंड फिलअप में जो वर्ड आएगा उसको, उसको आपको यहाँ से कॉलम बी से लेना है, और इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन बनेगा उसके अकॉर्डिंग फिर आपका यहाँ से आंसर बनेगा। ठीक है, अब देखिए इसमें लॉजिकल रीजनिंग को किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे। यदि इन tricks को आप अप्लाई करते हैं तो बहुत कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। देखिए, the question whether a defaulting company can move a high court. अब देखिए यहां पर एक कीवर्ड देखिए, विदाउट। विदाउट का मतलब क्या होता है? इसके बिना। यानी फर्स्ट में क्या वर्ड आना चाहिए, क्या स्ट्रेट अवे आना चाहिए, क्या राइट अवे आना चाहिए, क्या फर्दर मोर आना चाहिए। देखिए, स्ट्रेट अवे का मतलब होता है डायरेक्टली, राइट अवे का मतलब होता है उसी समय। तो यदि आप डायरेक्टली लगाएंगे तो उसके साथ विदाउट वर्ड जा सकता है। ठीक है, जैसे यदि मैं बोलूं कि he went there, he went there directly without asking his parents. ठीक है, तो डायरेक्टली के सेंस के साथ ये विदाउट वर्ड लॉजिकली फिट होता है। The question whether a defaulting company can move a high court straight away without approaching the debt recovery tribunal. ये एक संस्था होती है, ये एक इंस्टीट्यूशन होता है डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल। डेट के जो केसेस होते हैं, कर्ज के जो केसेस होते हैं, उनमें जो डिस्प्यूट होता है उसको ये सुलझ-, सुलझाती है, उसको रिजॉल्व करती है। तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि the question whether a defaulting company can move a high court. एक डिफॉल्ट, डिफॉल्टिंग जो कंपनी है, ठीक है, क्या वो हाई कोर्ट में जा सकती है अपने केस को सॉल्व करने के लिए without approaching the debt recovery tribunal. मतलब एक डिफॉल्टिंग जो कंपनी है जिसके ऊपर कोई भी, कोई भी डिस्प्यूट, अ, अ, डिस्प्यूट में इन्वॉल्व है, तो बिना डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल में जाए बिना क्या वो डायरेक्टली हाई कोर्ट में जा सकती है, ये इसमें बोला जा रहा है। ठीक है, तो चूंकि यहां पर विदाउट वर्ड लगा है, विदाउट के साथ स्ट्रेट अवे वर्ड ही यहां पर लॉजिकली फिट होगा।
ठीक है, तो ये जो डिस्प्यूट है हैज अगेन, हैज अगेन, अब देखिए यहां पर एक वर्ड दिया है अप। अब आपके साथ इसमें से कौन सा वर्ड जा सकता है? आपके साथ केवल क्रॉप्ड वर्ड ही जा सकता है, क्योंकि क्रॉप्ड अप का मतलब होता है हैपन होना, अनएक्सपेक्टेडली हैपन होना या अपीयर होना। ठीक है, तो यहां पर आप बोलेंगे क्रॉप्ड अप। क्रॉप्ड अप मतलब ऐसा हुआ है, ऐसा अनएक्सपेक्टेडली हुआ है। तो यहां पर आप क्रॉप्ड अप बोलेंगे और फर्स्ट में बोलेंगे आप स्ट्रेट अवे, यानी ए एन ई इसमें आपका कॉम्बिनेशन बनेगा। और ए एन ई कहां पर दिया है? ए एन दिया है फोर्थ में, तो आपका आंसर होगा इसमें फोर्थ। ठीक है, तो ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। ये COLUMNBASED जो क्वेश्चन है ये भी अलग-अलग तरीके से इस समय बैंकिंग एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं, अलग-अलग पैटर्न के क्वेश्चंस क्रिएट करके दिए जाते हैं। और स्टूडेंट्स को ये अलग-अलग तरह के अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन इसलिए दिए जाते हैं ताकि स्टूडेंट का जो ओरिजिनल टैलेंट है, उनका जो ओरिजिनल एप्टीट्यूड है, उसको एग्जामिनर चेक कर सके। ठीक है, तो फॉट यहां पर नहीं आएगा क्योंकि फॉट अप नहीं बनेगा, क्रॉप्ड अप तो होता है लेकिन फॉट अप नहीं होता। प्रोमलगेटेड अप ये तो बिल्कुल ही नहीं आएगा क्योंकि प्रोमलगेट का मतलब होता है किसी चीज को प्रमोट करना। इसके लिए एक वर्ड और है डिसेमिनेट, उसको हम डिसेमिनेट भी बोलते हैं। तो यहां पर आपका ए ई जो होगा ये आपका straight away and cropped up, तो ऐसे इनको करना है। ठीक है, इसीलिए आ, कहा जाता है कि रीडिंग करना बहुत जरूरी है, चाहे वो बैंकिंग का एग्जाम हो या एसएससी का एग्जाम हो, रीडिंग आपको करना है। रीडिंग से इस तरह के क्वेश्चंस को आप बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। देखिए, after putting up a brave face for months and saying the airline would be revived, airline would be revived, हम किस तरह की चीज को रिवाइव करेंगे? जो प्रॉब्लम में है, जो डिफिकल्टी में है, जो मर चुका है, उसको हम रिवाइव करेंगे। देखिए कॉमन सेंस देखिए, बिल्कुल कॉमन सेंस और लॉजिकल ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। डिक्लाइनिंग मतलब नीचे नीचे आता हुआ, फंक्शनल को तो हम रिवाइव कर ही नहीं सकते, तो फंक्शनल वर्ड तो बिल्कुल ही गलत है, वो तो ऑलरेडी फंक्शनल है, तो उसको तो रिवाइव करने का कोई क्वेश्चन ही नहीं है। डिक्लाइनिंग मतलब जिसका बिजनेस नीचे आ रहा है, तो ये थोड़ी सी सीरियस प्रॉब्लम है कि जिसका बिजनेस नीचे आ रहा है। लेकिन बिलीगर्ड का, बिलीगर्ड थोड़ा सा सीरियस वर्ड है। बिलीगर्ड का मतलब जो डिफिकल्ट सिचुएशन में है, जो चारों तरफ से कर्जे में फंसा हुआ है, उसी को हम रिवाइव कर सकते हैं। तो यहां पर बिलीगर्ड वर्ड यहां पर सही होगा। अब देखिए ये मैंने कैसे बना बताया आपको बिलीगर्ड वर्ड, कि जो बिलीगर्ड होगा, जो प्रॉब्लम में होगा, उसी को हम रिवाइव करेंगे। ठीक है, तो इसलिए बिलीगर्ड वर्ड ही यहां पर सही होगा। After putting up a brave face for months and saying the beleaguered airline would be revived, bankers seems to have had a have had a change of heart, break of heart and soft of heart. देखिए सॉफ्ट ऑफ हार्ट तो आएगा नहीं, ब्रेक ऑफ हार्ट नहीं आएगा, चेंज ऑफ हार्ट आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि काफी दिनों से ये जो बैंक, ये जो एयरलाइन कंपनी है, ये बोल रही है कि इसको रिवाइव किया जाएगा और हो सकता है बैंक ने इनको कर्जा दिया हो, तो जब इसको रिवाइव किया जाएगा तो बैंक को अपना कर्जा, अपना पैसा वापस मिल जाएगा। इसलिए अब बैंक ने, bank seems to have had a change of heart, bank ने अपना हाथ चेंज कर दिया, अपना ओपिनियन चेंज कर दिया है कि ठीक है कोई बात नहीं, हम अपना पैसा ले लेंगे। तो चेंज ऑफ हार्ट यहां पर सही होगा, ठीक है। तो इसमें बी एंड डी, यानी यहां से आपको बी लेना है, यहां से आपको डी लेना है, तो बी डी इसमें आपका सही आंसर होगा। तो I hope आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। COLUMNBASED QUESTIONS के काफी अलग-अलग तरह के पैटर्न्स इस समय पूछे जा रहे हैं, पर्टिकुलरली मेंस एग्जाम में। देखिए काफी सारे स्टूडेंट्स का प्री में तो सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन मेंस में उनका सिलेक्शन रुक जाता है। तो मेंस एग्जाम के लिए यदि आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो मेरी पेड क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पर आपको एकदम प्रोफेशनल गाइडेंस मिलता है। एग्जामिनी डॉट इन, यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखिए इस, इस वाले क्वेश्चन को देखिए, the stock has been between rupees two one four and two eighty, मतलब स्टॉक इस प्राइस से इस प्राइस के बीच में घूम रहा है, ठीक है। अब देखिए यहां पर वर्ड क्या है, सर्कुलेटिंग, वेटिंग एंड ऑसिलेटिंग। अब काफी सारे स्टूडेंट्स यहां पर कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर्कुलेटिंग यहां पर लगा सकते हैं, वेटिंग तो नहीं आएगा क्योंकि वेटिंग तो टोटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, वेटिंग नहीं आएगा। इसमें या तो सर्कुलेटिंग आएगा या ऑसिलेटिंग आएगा। अब देखिए सर्कुलेटिंग और ऑसिलेटिंग में क्या अंतर है। सर्कुलेटिंग का मतलब है इस तरीके से घूमना, ये है सर्कुलेटिंग, ठीक है। और ऑसिलेटिंग का मतलब है पहले यहां जाना, फिर यहां जाना, फिर यहां जाना, फिर यहां जाना, मतलब फिर कम होना, फिर ज्यादा, फिर कम, फिर ज्यादा, और यही यहां पर हो रहा है। 214 और 280 की रेंज में ये शेयर जो है घूम रहा है। 214 हुआ, फिर 15 हुआ, फिर 220 हुआ, 230 हुआ, 280 हुआ, फिर नीचे आ गया, फिर इधर चला गया। यानी यहां पर जो सही जो वर्ड होगा वो होगा ऑसिलेटिंग, इसको हम वैसिलेट भी बोलते हैं, ठीक है। और आगे देखिए क्या आएगा, a share the beginning of the year. अब यहां पर आपको या तो सिंस लगाना है या फ्रॉम लगाना है, ठीक है। तो चूंकि यहां पर हैज बीन वर्ड का यूज हुआ है और हैज बीन को हम यूज करते हैं परफेक्ट टेंस में, तो यहां पर सिंस वर्ड ही आ सकता है। ये फॉर्म लिखा है, फ्रॉम है एक्चुअली ये, ठीक है। तो सिंस एंड ऑसिलेटिंग यानी C N E, C N E इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इसमें आंसर होगा थर्ड। अब यहां पर देखिए सी ई के साथ ए एफ भी दिया है, लेकिन ए एफ नहीं आएगा क्योंकि सर्कुलेटिंग वर्ड नहीं आएगा और बाय वर्ड भी नहीं आएगा, यानी ये वाला ऑप्शन इसमें नहीं आएगा। इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा थर्ड, ठीक है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। I hope आपको अच्छे तरीके से ये समझ में आया होगा। अब देखिए एक क्वेश्चन और देखते हैं।
The Delhi High Court has stated that though courts have appointed independent arbitrator when there is a, देखिए आर्बिट्रेटर का काम क्या होता है? आर्बिट्रेटर का काम होता है बीच बचाव करना दो पार्टीज के बीच में। और दो पार्टीज के बीच में बीच बचाव कब किया जाता है? जब दोनों पार्टियों के जो हित होते हैं, जो इंटरेस्ट होते हैं, उनमें एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होता है। तो यहाँ पर केवल और केवल कॉन्फ्लिक्ट वर्ड ही आ सकता है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, यानी दोनों के जो इंटरेस्ट हैं, दोनों के जो बेनिफिट्स हैं, उनमें एक, एक, एक क्रैश हो रहा है, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ही यहाँ पर हो सकता है। The arbitration act hasn't done, अब देखिए यहाँ पर दिया है डन और यहाँ पर दिया है विद। अब यहाँ पर केवल और केवल अवे वर्ड ही आ सकता है। क्यों? क्योंकि डन अवे विद का मतलब होता है किसी चीज को हटाना, और यहाँ पर यूनिलैटरल राइट्स को हटाने की बात हो रही है, यूनिलैटरल राइट्स, ठीक है। तो यहाँ पर डन अवे विद ही आ सकता है, यानी सी एंड डी इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को आपको करना है। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। देखिए, the liberal art universities feature much lower perhaps because society sees greater employability for science, IT, engineering graduates with their supposed. देखिए इसमें क्या बात हो रही है, इसमें ये बात हो रही है कि जैसे, जैसे स्टूडेंट्स बी करते हैं, एमबीए करते हैं, ठीक है, बी टेक करते हैं, तो इनकी ज़्यादा वैल्यू है, अ, बी ए, बी एस सी की अपेक्षा, क्योंकि ये स्पेशलिटी है, एक प्रोफेशनल डिग्री होती है, तो इनकी ज़्यादा मांग होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ सकता है, सपोज्ड, सपोज्ड स्पेसिफिकेशन या स्पेसिफिसिटी, जैसे बी किसी ने किया है या एमबीबीएस किया है किसी ने, तो उसको बीए या एमए वाले व्यक्ति की अपेक्षा जल्दी जॉब मिल जाएगी, क्योंकि स्पेसिफाइड, वो स्पेशलाइज्ड, अ, अ, सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्पेसिफिसिटी यही वर्ड आ सकता है, सी। देन द अनस्पेसिफाइड, देखिए यहाँ पर भी अनस्पेसिफाइड दिया है, इसका मतलब यहाँ पर स्पेसिफाइड वर्ड ही आ सकता है, ठीक है। Then unspecified scope of research in such as, अब देखिए यहाँ पर काफी सारे सब्जेक्ट की बात हो रही है, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, लिटरेचर, यानी यहाँ पर आपको जो नाउन चाहिए वो प्लूरल में चाहिए, तो प्लूरल में नाउन कौन सी है, डिसिप्लिन्स। सब्जेक्ट देखिए सिंगुलर में है, यहाँ पर एरिया सिंगुलर में है, डिसिप्लिन्स प्लूरल में है, तो यहाँ पर ई ही आ सकता है, यानी सी एन ई यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब सी के साथ यहाँ पर ए एफ भी दिया है, लेकिन ए रिलेटिविटी यहाँ पर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होगा और एरिया भी नहीं आएगा क्योंकि एरिया में आपको एस चाहिए।
तो ये हैं लॉजिकल रीजनिंग tricks. ऐसे यदि क्वेश्चंस को आप करेंगे बैंकिंग एग्जाम्स में तो आ, आप हाईएस्ट स्कोर कर पाएंगे, कम से कम टाइम में आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे और बैंक एग्जाम्स की जो इंग्लिश सेक्शन है वो आपको एकदम सरल लगेगा। तो इनको आपको अप्लाई करना है। मेरे सभी वीडियो क्लासेस आप एंड तक देखिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सारी प्लेलिस्ट में जाइए, आप प्लेलिस्ट देखिए और सारे वीडियो क्लासेस यदि देखते हैं तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाएगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.